फ्यूचर और ऑप्शंस में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो कुछ सेगमेंट्स आपको एक्टिवेट करने होते हैं। जैसे कि आप अगर angel one में ऑप्शंस में ट्रेडिंग नहीं कर पा रहे होगे तो आपको जो है सेगमेंट एक्टिवेट करना होता है फ्यूचर एंड ऑप्शंस का। तो वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। सिंपली यहाँ से इंस्टारेट ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए आपको नीचे के साइड में बाय कॉल और बाय पुट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपली बाय कॉल पे हम टच करेंगे और यहाँ पे प्रोसीड पे टच करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो segment not active बता रहा है, मतलब कि हमारा जो है हमने फ्यूचर एंड ऑप्शंस को अभी तक एक्टिवेट नहीं किया है। तो यहाँ पे एक्टिवेट पे हम यहाँ पे टच करेंगे। टच करने के बाद में कुछ इस तरह से जो है आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ऊपर के साइड में आप देख सकते हो एक्टिव सेगमेंट्स करके दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए फ्यूचर एंड ऑप्शंस का दिखा रहा है, करेंसी का यहाँ पे दिखा रहा है और कमोडिटी का भी यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर एंड ऑप्शंस का ही करना है एक्टिवेट तो बाकी के सबको जो है आप अनचेक कर लेंगे। तो हमें भी जो है सिर्फ फ्यूचर एंड ऑप्शंस का ही करना है तो हम सिर्फ फ्यूचर एंड ऑप्शंस को ही चेक मार्क रहने देते हैं। और नीचे के साइड में एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा आपको, इस पर भी आपको टच करना होगा एक बार। इसे आप यहाँ पे टच करेंगे तो यहाँ पे प्रोसीड टू एक्टिवेट दिखा रहा है, तो इस पर अगेन हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मान लीजिए अगर आपको लास्ट सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट अपलोड करके जो है एक्टिवेट करना है तो वो भी कर सकते हो आप। अलग अलग इन्होंने जो है डॉक्यूमेंट्स के टाइप्स दिए हैं। जैसे कि अगर आपको डीमैट अकाउंट होल्डिंग अगर आपकी होगी, स्टेटमेंट अगर आपके पास होगा तो आप उसको भी अपलोड करके जो है एक्टिवेट करा सकते हो। सैलरी स्लिप भी कर सकते हो, म्यूचुअल फंड के स्टेटमेंट भी होते हैं वो भी आप यहाँ पे अपलोड करके एक्टिवेट कर सकते हो। बैंक एफडी डिपॉजिट रिसिप्ट जो होती है उससे भी आप कर सकते हो, आईटीआर एक्नॉलेजमेंट से भी कर सकते हो और फॉर्म सिक्सटीन से भी आप कर सकते हो। <clears throat> अभी देखिए सिंपली हमें जो है यहाँ पे हम लास्ट सिक्स मंथ जो है बैंक का स्टेटमेंट डाउनलोड कर करके जो है अपलोड करने वाले हैं। पहले से ही हमने डाउनलोड करके रखा है। आपका जिस जो भी बैंक में अकाउंट होगा, मान लीजिए आपका स्टेट बैंक में अकाउंट है तो आप जो है नेट बैंकिंग से जो है अपना स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हो। बहुत ही ईजीली आप डाउनलोड कर पाओगे। तो उस पर भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता दीजिए, मैं उस पर भी सेपरेट वीडियो आपको बना कर दूंगा। अभी देखिए हम यहाँ पे सिंपली जो है लास्ट सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट अपलोड करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो है इतने सारे जो है डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, तो बहुत सारे लोगों के पास भी नहीं होते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स भी होते हैं, तो उनके उनके लिए बेस्ट जो है यहाँ पे ऑप्शन इन्होंने दिया है लास्ट सिक्स मंथ्स का जो है बैंक स्टेटमेंट का। तो यहाँ पे हम उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे टैप करने के बाद में आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट टाइप में last six months bank statement आ चुका है। अगेन यहाँ पे आप देख सकते हो अपलोड डॉक्यूमेंट पे हमें टच करना रहेगा। अपलोड डॉक्यूमेंट पे टच करने के बाद में जो है आपके सामने जो है आपका मोबाइल के अंदर हम आ जाएंगे हमारे। तो यहाँ पे देखिए आपने जहाँ पे भी उसको डाउनलोड करके रख लिया है तो वहाँ से आप डाउनलोड करके जो है अपने पीडीएफ को जो है वहाँ पे अटैच कर लेंगे। जैसे कि हमने जो है यहाँ पे अटैच कर लिया है, तो यहाँ पे करने के बाद में प्रोसीड टू एक्टिवेट पे आपको टच करना रहेगा। यहाँ पे टच करने के बाद आपको एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी।
आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आ जाता है, वहाँ पे वो ओटीपी एंटर करके आप बहुत ही इजी तरीके से अपना फ्यूचर एंड ऑप्शंस का जो है सेगमेंट एक्टिवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, और अभी तक आपने angel one में डीमैट अकाउंट भी ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर भी अपलोड किए गए हैं, अगर आप उन वीडियोज़ को भी नहीं देखे हों तो उन वीडियोज़ को भी ज़रूर वॉच करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।